हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल RN GK Hub में। आज हम देखने वाले हैं निपुण भारत अंकुर अभ्यास पुस्तिका हिंदी कक्षा 3 का संपूर्ण हल। पर हाँ, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी ज़रूर कीजिए। ओके बच्चों, ओके बच्चों, अब आइए अपन देखते हैं पाठ 18 प्यारी चिड़िया सप्ताह 25 का प्रथम दिवस। तो आइए अपन देखते हैं चित्र पर चर्चा करने के लिए क्वेश्चन है। चित्र में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है तो आप लिख सकते हैं तालाब, चिड़िया, पेड़, इस तरीके से। चिड़िया कैसे रंग की होती है? रंग बिरंगी, भूरी, मटमैली। अब अपन देखते हैं मौखिक प्रश्न पठन बोध पढ़ने के बाद बच्चे चिड़िया से क्या-क्या लाने को कहते हैं, चिड़िया पानी कैसे ले जा सकती है, तो आप लिख सकते हैं चोंच में भरकर ले जा सकती है। शब्द वाक्य पठन में देखिए, शब्दों को पढ़िए एवं वाक्यों में प्रयोग कीजिए। जैसे तालाब, तालाब में मछलियाँ रहती हैं। दूसरा है जल, जल ही जीवन है। चोंच, चोंच में पानी भरकर लाती चिड़िया। खेत, खेतों में फसल उगाई जाती है। अब अपन देखते हैं तुक, समान तुक वाले शब्द। ककड़ी का मकड़ी, कटोरी का चटोरी, लोटा का मोटा, किला का सिला, डगर का मगर और हाट का बाट। अब चलिए आगे मौखिक प्रश्न आ गए आपके धारा प्रवाह के। बच्चे क्या-क्या बनना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। बच्चे क्या-क्या बनाना चाहते हैं? बच्चे सरकार बनाना चाहते हैं। बच्चों की सरकार क्यों बननी चाहिए? इससे हर, हर घर में हर दिन त्योहार होगा। चिड़िया का चित्र बनाइए और उसके बारे में दो वाक्य लिखिए। तो ये मैंने चित्र बना दिया है, अब आप दो वाक्य लिख दें। चिड़िया रंग बिरंगी होती है, चिड़िया दाना खाती है, चिड़िया फल खाती है, इस तरीके से आप लिख सकते हैं। अब अपन चलते हैं स्वतंत्र पठन की ओर। मौखिक प्रश्न, किताब का नाम क्या है, इस पर किसका चित्र है। लिखित प्रश्न में देखिए, इसके एक चित्र पर दो वाक्य लिखिए। तो मैंने लिख दिया कछुआ धीरे धीरे चलता है, कछुआ पानी में रहता है। इस तरीके से अपन लिख सकते हैं। तो बच्चों अपना ये प्रथम दिवस पूरा हुआ, अपन द्वितीय दिवस देखेंगे। चित्र पर चर्चा के लिए क्वेश्चन है, चित्र में उड़ रहे पक्षी कहाँ जा रहे होंगे, पक्षी क्या-क्या खाते होंगे, चित्र में कौन सी फसल उगी होगी, इस तरीके से आप इनको आंसर देंगे। अगर आप उड़ जाते पारते तो कहाँ जाते, तो आप लिख दो अगर हम उड़ पाते तो आसमान की सैर करते।
और ऊँचे उड़ने वाले पाँच पक्षियों के नाम बताइए, तोता, कबूतर, कौआ, तीतर, चिड़िया, इस तरीके से लिख दो आप। चिड़िया अपने पंजों में मिट्टी कैसे ले जाती होगी, ये सोचो आप। आपके आसपास कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं, लिख दीजिए आप। धान, गेहूँ, मक्का, चना, ज्वार, बाजरा, इस तरीके से लिख सकते हैं। अब शब्द वाक्य देखिए, उदाहरण के अनुसार क्रिया शब्द बनाना है, जैसे उड़ का उड़ना, चल का चलना, लिख का लिखना, गा का गाना, खा का खाना, सो का सोना, खेल का खेलना, पढ़ का पढ़ना, ये सारे पूरे क्रिया शब्द हैं। अब देखिए शब्द का भर, हार और जल, इनका मतलब समझाना है। जैसे मटका पानी से भर गया, तो यहाँ पे क्या दिया है, मटका पानी से भर गया। और दूसरा भर का मतलब क्या है, आम खा खा कर मन भर गया। इस, ये भरना और वो भरना दोनों में अंतर है। इसी तरीके से राम श्याम से हार गया, और दूसरा हार गले में पहनते हैं। एक तो हार गले में पहनने वाला होता है, एक हार गेम में हार जाते हैं उसे हारना बोलते हैं। इसी तरीके से मुझे जल पीना है, मतलब मुझे पानी पीना है। और दूसरा जल का मतलब है वह आग से जल गया, मतलब वो जल गया। तो जल और जल दोनों में अंतर है। इस तरीके से अंतर को समझ के अपन को लिखना है। धारा प्रवाह पठन में देखो आप, ये कविता दी हुई है, इसके कुछ मौखिक प्रश्न दिए हुए हैं। इस कविता में बंदर मामा ने पेड़ से क्या तोड़ क्या तोड़ा, तो आप लिख सकते हैं पपीता। बंदर की हँसी क्यों उड़ाई गई? क्योंकि वह पपीते को आठ आने मीटर ले लो रे कोई भाई कह रहे थे। पपीता आठ आने मीटर तो नहीं होता है, किलो के हिसाब से होता है, इसलिए उसकी हँसी उड़ा रहे थे वो लोग। अब स्वतंत्र लेखन देखिए, दिए गए बॉक्स में दीपावली का चित्र बनाइए और दीपावली के बारे में दो वाक्य लिखिए। तो आप लिख दीजिए, दीपावली हिंदुओं का प्रमुख त्यौहार है। दीपावली का त्यौहार सारे देशवासी मनाते हैं और घर घर दीप जलाते हैं। इस तरीके से आपका ये दो दिवस पूरा हो गया। अब दिवस तीन की ओर चलते हैं अपन। मौखिक चर्चा में आए शब्दों को बोर्ड से देख के लिखना है। चिड़िया, तालाब, पहाड़, पेड़, बादल, इस तरीके से। चिड़िया कहाँ सोती होगी? पेड़ पर घोंसला बनाकर। अगर चिड़िया के पंख नहीं होते तो क्या होता? तो वह उड़ नहीं पाती। अब देखिए कविता की प्रथम आठ पंक्तियाँ पढ़ना है। चिड़िया कभी हरियाली आंखों में भर लाना, इस तरीके से अपन को ये क्वेश्चन को भरना है। चिड़िया से सब कुछ थोड़ा थोड़ा क्या मंगाया है? हरियाली मंगाई, गांव की हवा मंगाई, तालाब का पानी, गांव के बच्चों की शैतानी, ये सब चिड़िया से कहा था। अब शब्द वाक्य में देखिए, इसी तरीके से अपन को ये लिखना है, जैसा ऊपर लिखा है इनको देख के इसी तरीके से पढ़ना है और फिर इनको लिखना है। क्रिया शब्द छांट के लिखना है, जैसे कि लक्ष्मी सेब खाती है तो खाना क्या है? क्रिया।
विराट दौड़ता है, दौड़ना क्रिया है। मोनिका नाचती है तो नाचना क्रिया हुई। इसी तरीके से और हैं आगे। ईशान गीत गाता है तो गाना आपकी क्रिया है। आशा पढ़ रही है तो इसमें पढ़ना क्रिया है। आ रही है समझ अब चलते हैं अपन धारा प्रवाह पठन पे। तोता किसने पाला था? संत ने। तोता कहाँ फंसा था? जाल में। संत क्यों दुखी हुए? तोते को जाल में फंसा देखकर दुखी हुए। तोता क्या बोल रहा था? शिकारी जंगल में आता है, जाल फैलाता है, दाने का लोभ दिखाता, जाल में नहीं फंसना चाहिए। इस तरीके से तोता रट रट के बोल रहा था। अपने गांव शहर के बारे में चार वाक्य लिखिए। मेरा गांव बहुत प्यारा है, मुझे वहाँ की मिट्टी बहुत अच्छी लगती है, वह शहर के पास ही है, हम पैदल चले जाते हैं। अब देखिए आगे मौखिक प्रश्न आ गए आपके। चिड़िया कैसा होता है? चारों ओर से बंद। पिंजरा कैसा होता है? चारों ओर से बंद होता है। आपने कभी किसी पक्षी को पिंजरे में बंद किया है? नहीं। चिड़िया के बच्चे क्या बोल रहे थे? होंगे चींची चींची। अगर आपको पिंजरे में बंद किया जाए तो आपको कैसा लगेगा? आप लिखो, हमको बिल्कुल बेकार लगेगा। इस तरीके से आपके तृतीय दिवस पूर्ण हुए। अब अपन चौथे दिवस देखते हैं। पक्षी मौखिक चर्चा में आए शब्द पक्षी, तोता, कौआ, चिड़िया, कबूतर, इस तरीके से। प्रश्न नंबर दो देखिए, खेतों की रखवाली क्यों करनी पड़ती है? इससे कि फसलों को कोई नुकसान ना हो। अगर आप चिड़िया से मिलते तो क्या क्या बातें करते? कभी सोचा आपने? क्या चिड़िया बच्चों से की बात समझ पा रही होगी? वे क्या जवाब दे रही होगी? हाँ, समझ पा रही होगी। अब शब्द वाक्य में देखिए, शब्दों को पढ़िए एवं खाली स्थान भरिए। ये दिए यहाँ पे कुछ शब्द, माली, डॉक्टर, सिपाही, शिक्षिका, मजदूर, सड़क। इनको अपन को खाली स्थान में भरना है। जैसे कि आज हम चोर सिपाही का खेल खेलेंगे। बगीचे की देखभाल माली करता है। राम को डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ दी। मेरी शिक्षिका का नाम श्रद्धा है। खेत की फसल मजदूर काट रहे हैं। इस तरीके से आपको भरना है। अब निम्नलिखित शब्दों की सही वर्तनी लिखना है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है, स्कूल का स्कूल, चम्मच का चम्मच। इस तरीके से सब आप देख के लिख सकते हैं। अब धारा प्रवाह पठन देखिए। चिंपांजी को मनुष्य का निकटतम रिश्तेदार क्यों कहते हैं? चिंपांजी कहाँ पाया जाता है? अफ्रीका के घने जंगलों में पाया जाता है। दूसरा है, बच्चे पहले चींची और बाद में ही ही क्यों करते होंगे चिड़िया के? क्योंकि जब उन्हें भूख लग, भूख लगती है तो वो चींची करते हैं और खाना खाने के बाद वो ही ही करते हैं। इस तरीके से आपको लिखना है। शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द वाक्य लिखना है जो आपके शिक्षक बोले। इस तरीके से आपके चार दिवस पूरे हुए। अब अपन पांचवा देखते हैं।
मौखिक चर्चा में आए शब्दों को बोर्ड से देखकर लिखना है। कोयल, बोली, शहर, पालना, इस तरीके से। पालतू एवं जंगली जानवरों में क्या अंतर है? पालतू जानवर घर में पालते हैं और जंगली जानवर जंगल में रहते हैं। अगर चिड़िया आपको मिलती तो आप किस बोली में बातें करते, उन्हें क्या खिलाते? तो लिखो, हम अपनी भाषा में बात करते और उनको दाना पानी खिलाते। शब्दों के अर्थ लिखिए। हरियाली का हरा भरा, पर्वत का पहाड़, तरु का पेड़, झलक का जरा दिखना। मोहन अपने माता पिता के बुढ़ापे का सहारा है। मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करना है। आँख का तारा होना, यानी मेरा बेटा मेरी आँख का तारा है। नौ दो ग्यारह होना, चोर सिपाही को देख के नौ दो ग्यारह हो गया। बुढ़ापे का सहारा, मेरा बेटा मेरे बुढ़ापे का सहारा है। इस तरीके से अपन को वाक्यों में प्रयोग करना है इन मुहावरों को। आगे चलते हैं। पंचों ने क्या किया? क्वेश्चन है धारा प्रवाह पठन का। पंचों ने क्या किया? राहगीर को पूरा मामला समझाकर सहायता करने को कहा। अब स्वतंत्र आवास में देखिए, चित्र देखकर वाक्य लिखिए। ये चित्र बने हुए हैं, इनको देख के अपन लिख सकते हैं। चिड़िया के दो अंडे हैं, दोनों चिड़िया बन गए हैं, अब वे बड़े हो गए हैं, अब वे उड़ने लगे हैं। इस तरीके से आप लिखिए। फिर आपके शिक्षक जो श्रुतलेख बोले उनको लिखिए आप। फिर मौखिक चर्चा में आधारित लेखन, पंख, उड़ना, खाना, चिड़िया आदि। खेतों की हरियाली चिड़िया किस प्रकार लाती है? आंखों में भरकर लाती है। आपसे चिड़िया का, चिड़िया बात करती होती तो आप उससे क्या पूछना पसंद करते? तो आप लिखिए, हम उससे पूछते कि हमें आसमान में उड़ना सिखाओगी क्या? अब शब्द वाक्य में देखिए, यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं, इनमें से अपन को क्रिया शब्द छांटना है। तो मैंने यहाँ पे गोला लगा दिया है। नाचना, सोना, तैरना, पढ़ना, ये सब क्रिया है। टेबल, ताजमहल, साइकिल ये नहीं है। अब शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। मिट्टी का, अपने पंजों में मिट्टी ले आना, प्यारी प्यारी चिड़िया, आंखों में हरियाली लाना, पोखर से पानी भर लाना, चिड़िया रंग बिरंगी होती है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। अब धारा प्रवाह पठन में देखिए, चंदा मामा का आकार कैसा होता है? तो आप सब जानते हैं चंदा मामा का आकार गोल होता है, लेकिन ये घटता बढ़ता रहता है। चंदा मामा और तारे दिन में क्यों नहीं दिखाई देते? सूरज की रोशनी के कारण चंदा मामा और तारे दिखाई नहीं देते।
अब स्वतंत्र अभ्यास है, स्वतंत्र पठन है। यहाँ पे एक सूचना बोर्ड पे सूचना लिखी हुई है, इसके आधार पे अपन को क्वेश्चन के आंसर देना है। यानी कि प्रश्न नंबर एक, सूचना किसने लिखी है? तो आप लिखो कुमारी श्रद्धा ठाकुर, सांस्कृतिक मंत्री ने। कार्यक्रम किस दिनांक को होना है? छब्बीस एक दो हज़ार तेईस को। अब है श्रुतलेख, जो आपके शिक्षक बोले वो आप लिखिए। ठीक है बच्चों, इस तरीके से आपका ये पाठ पूरा हो गया है। अगले वीडियो में अपन फिर मिलते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करो, पर हाँ, यदि आप मेरे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल बाई बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे मेरे आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे। ओके बच्चों, thank you for watching, thank you.